हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे चैनल पे। आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। ये मैं आज बहुत ही बेहतरीन नाश्ता लेके आई हूँ आप सबके लिए, जिसका मामूली बस बीस रुपए के में आपका ये नाश्ता तैयार हो जाता है और पूरे परिवार के लिए इतना टेस्टी नाश्ता लेके आई हूँ, विदाउट ऑयल वाला नाश्ता लेके आई हूँ। ये आप देख रहे हैं। तो आइए चलिए चलते हैं शर्मी के किचन में देखने के लिए कैसे बनाना है ये नाश्ता। कि देखिए मैंने एक कप के आसपास पोहा लिया है। अब मैं इस पोहा को धोने लगी हूँ। तो मतलब दो तीन पानी में मैंने धोया है। दिखा मैं आपको एक ही पानी रही हूँ, बाद में मैंने इसको और धोया है। ये देखिए कितना, इसमें देखिए कितना मैल रहता है। ये मैंने धो लिया अच्छे से और धोने के बाद इसको हमने छोड़ा है थोड़ी देर सॉफ्ट होने के लिए। ये देखिए थोड़ा सॉफ्ट हो गया है ये। अब मैं इसमें एक कटोरी, छोटी वाली कटोरी से दही मिक्स कर रही हूँ और दही को अच्छे से मिला के थोड़ी देर छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए। ऑलरेडी बहुत सॉफ्ट हो चुका है ये। दही बिल्कुल आपके ऊपर है, ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं। खटाई में आप कुछ भी डाल सकते हैं, पर दही का जो टेस्ट है ना, ये बहुत अच्छा आता है। ये देखिए मैंने एक कप पोहा लिया था तो आधे कप से भी कम हम मैंने सूजी लिया है। तो ये देखिए इसमें सूजी मिक्स कर देंगे और मिक्स करके इसको थोड़ी देर छोड़ देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ घिसा हुआ गाजर। आप कोई भी वेजिटेबल ले सकते हैं, मुझे इसमें घिसा घिसा हुआ गाजर ही चाहिए था। अब ये जो है मेरे स्प्रिंग अनियन है, हरी वाली प्याज जो है वो मैंने थोड़ा सा लिया है, थोड़ा धनिया पत्ती लिया है। वेजिटेबल्स तो आप कुछ भी अपना डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। ये मैंने थोड़ा सा ऑरिगेनो लिया है। ऑरिगेनो इसलिए लिया है कि बच्चों को ये फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है ऑरिगेनो का, पिज़्ज़ा टाइप का। और थोड़ा सा नमक मैंने डाला है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा पेपर डाल रही हूँ। बिल्कुल नॉन स्पाइसी बना रही हूँ मैं इसको, ताकि बच्चे बहुत एंजॉय करेंगे। इनके लंच बॉक्स में भी आप दे सकते हो और झटपट बन जाता है, कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए हमने सारा मिक्स कर लिया अच्छे से। अब मैं थोड़ा सा इसमें जा रही हूँ पानी डालने। वही जो दही वाला कटोरी था उसी से मैंने एक कटोरी पानी डाल दिया है और इसको थोड़ी देर हम रेस्ट पे छोड़ देंगे मिक्स करके, ताकि जो हमने सूजी डाला है वो अच्छी तरह से फूल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसको ढक के थोड़ी देर छोड़ दूँगी।
मैंने पाँच मिनट, दस मिनट, पाँच मिनट ही बहुत है। ये देखिए कितना अच्छा ये हमारा एक डो डो टाइप का बन जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा डो एक बन गया है। इसको अच्छे से मैं एक थोड़ा खुले बर्तन में लेके इसको अच्छे से मलूँगी। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने मल लिया है, अब मैं प्लेट में डाल रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा डो टाइप का बन गया है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको शेप आप कोई भी अपनी मर्ज़ी से दे सकते हैं। थोड़ा सा मैं अपने हाथ में ऑयल लगा रही हूँ, थोड़ा सा ऑयल लगा रही हूँ मैं अपने हाथ में। अगर चिप चिप करता है तो ऑयल लगाइए, अगर आपका थोड़ा गीला हो जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा सूजी और डाल लीजिए। और अगर आपका मतलब डो हार्ड रहता है तो थोड़ा पानी और डाल के उसको वो कर लीजिए, डो टाइप का बना लीजिए। ये मैंने एक लिया है, चॉपस्टिक है मेरे पास। आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं, पेंसिल, पेन, जो भी है आपके पास। बस ये कि अच्छे से उसको धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए। ये मैंने चॉपस्टिक लिया है। ऐसे देखिए उंगली से बनाते हैं तो उसका शेप अच्छा नहीं आता। देखिए कितना प्यारा शेप आया है, राउंड देखिए कितना अच्छा आया है। तो लोई जो है मतलब हमने बहुत बड़ी नहीं लेनी है, थोड़ी ऐसी छोटी छोटी लेनी है, बहुत ज़्यादा मोटी मोटी नहीं नहीं लेंगे हम लोई, थोड़ी मतलब छोटी छोटी लेंगे। ये देखिए देखने में भी अच्छा लगता है। थोड़ा सा मैंने चॉपस्टिक में ऑयल लगाया है ताकि इसमें चिपके ना। ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा बन गया है। ऐसे ही मैं सारा होल बना लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही सारा होल बना के आपको दिखाती हूँ। मतलब एक कप पोहा से हमारे करीब दस पंद्रह पीस बन गए, तेरह तेरह चौदह पीस बन गए। अभी मैंने इसको ये देखिए गर्म पानी के ऊपर डाल दिया है मैंने अपनी जाली। और इसके ऊपर आपके पास अगर है स्टीमर तो आप उसमें डाल सकते हैं। मेरे पास जाली में ही मैं करती हूँ। अच्छे से मैंने इसके ऊपर ऑयल कर दिया है, ऑयलिंग अच्छे से कर दिया है। अब मैं धीरे धीरे सब जा रही हूँ उसके ऊपर सजाने। ये इतना बेहतरीन और इतना टेस्टी नाश्ता है, ऑयल फ्री, कि मतलब अगर आप दो तीन खाते हो तो आपका हो जाता है। मतलब इतना टेस्टी और इतना मतलब अच्छा नाश्ता है। देखिए इसमें वेजिटेबल्स भी आ गए, पोहा, सूजी सब सब बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए, नाश्ते के लिए। बहुत लाइट नाश्ता बनता है ये। ये देखिए ऐसे ही मैं थोड़ा सारा इसमें सजा लूँगी, धीरे धीरे सब एडजस्ट कर दूँगी। कोशिश कर रही हूँ मैं कि सारा मैं एक में ही एडजस्ट कर दूँ, देखते हैं हो पाता है कि नहीं।
ये देखिए, मैं सारा डाल रही हूँ। और अगर आप लोग नहीं हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक भी किया कीजिए, सब्सक्राइब किया कीजिए, कमेंट किया कीजिए और बेल आइकन भी दबाया कीजिए। तो ये मैं ढक दूँगी, इसको मैं पंद्रह मिनट ढक के पकाऊँगी। पंद्रह मिनट लग जाएँगे इसको। बहुत हाई फ्लेम में नहीं पकाएँगे हम इसको, थोड़ा लो टू मीडियम में रख के इसको तसल्ली से पकाएँगे पंद्रह मिनट। ये कहीं नहीं जाता, कुछ नहीं हिलेगा, कुछ नहीं ख़राब होगा, ना ही ओवर कुक होगा ये। बिल्कुल एकदम मस्त बनेगा। अब चलिए मैं इसमें कुछ नया ट्विस्ट देने वाली हूँ। आमतौर पे लोग टमाटर की सब्ज़ी बनाते हैं, आलू प्याज टमाटर की, या फिर सांभर बनाते हैं। मैं कुछ नया ट्विस्ट देने वाली हूँ। ये सॉस मैंने चिली सॉस लिया है, एक रेड चिली सॉस लिया है, ये मैं टमाटो सॉस ले रही हूँ और ये मैं ले रही हूँ सोया सॉस। तो मैं टोटली एकदम अलग रेसिपी बना रही हूँ। ये मैंने कॉर्नफ्लोर घोल के डाल दिया इसमें और ये मैं एक घोल सा बना रही हूँ। बिल्कुल अलग मेरी रेसिपी है, किसी ने अभी तक नहीं बनाया है ये। चाइनीज़ इसको टेस्ट नहीं दिया है, सब नाश्ते में यही सब बनाते हैं। और ऑयल भी मैं बिल्कुल थोड़ा लेने वाली हूँ, ऑयल का कोई है ही नहीं, मतलब वन स्पून और ये टू स्पून, दैट्स इट. बस इतना ही ऑयल मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। और ये देखिए, अब मैं इसमें डाल रही हूँ, मेरे थोड़े से गार्लिक डाल रही हूँ, मतलब दो गाल, दो तीन गार्लिक होगा, दो तीन गार्लिक डाल रही हूँ मैं इसमें। और मैंने कोई राई का और कड़ी पत्ता का तड़का नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि बहुत सब नाश्ता हम उसी तड़के में बनाते हैं। तो इस बार मैंने सोचा कि मैं कुछ अलग बनाऊँ और वाकई बहुत टेस्ट अच्छा बना है, आप ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स। ये मैंने स्प्रिंग अनियन ही लिया है इसमें, और स्प्रिंग अनियन को मैं थोड़ा सा सौसे कर रही हूँ। तो बिल्कुल डिफरेंट है मेरा नाश्ता, ज़रूर से ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा बना है, सब बहुत मतलब इंजॉय करेंगे। ये मैं अक्सर बनाती हूँ, पर आज पहली बार मैंने आप सबके साथ शेयर किया है। और इतना टेस्टी चाइनीज़ फ्लेवर का थोड़ा सा ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है जो मैं एक चम्मच डाल रही हूँ इसमें, और इसको भी मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। इतना मतलब चटपटा और टेस्टी नाश्ता है। ये देखिए, मैं इसमें सॉस अपना जो बनाया था वो सारा मैं इसमें डाल रही हूँ। सॉस हमारा देखने में अपने आप में ही कितना टेस्टी लग रहा है फ्रेंड्स, देखिए। अब मैं इसको अच्छे से पकाऊंगी, तब तक पकाऊंगी मैं इसे जब तक इसमें ग्लेस ना आ जाए, थोड़ा शाइन ना आ जाए। तो धीरे धीरे मैं इसको पकाऊंगी। थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ, ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा नमक डाल दिया मैंने। अब मैं इसको धीरे धीरे पकाना शुरू कर रही हूँ। अभी ऑन कर दिया मैंने अपना इंडक्शन। और फ्रेंड्स, ये सच में मतलब बिल्कुल नई रेसिपी है और आप बहुत इंजॉय करेंगे इसके सॉस के साथ। थोड़ा सा इसमें शुगर डाली हूँ मैं, जो मैं आपको नहीं दिखाई हूँ, वो मेरा क्लिप, क्लिपिंग जो है मिस हो गया है। थोड़ा सा शुगर डाली हूँ मैं ताकि खट्टा और थोड़ा मीठा सा टेस्ट रहे। ये देखिए ग्लेस आ गया है मेरे सॉस में। मेरा सॉस एकदम अच्छे से पक गया है और मैं इसको गाढ़ा नहीं करूँगी, बंद कर दूँगी। अब ये देखिए मेरा थोड़ा ठंडा हो गया है और ये देखिए फ्रेंड्स कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए फ्रेंड्स कितना स्पंजी सा सॉफ्ट सा बना है। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए मैंने आपको क्या बोला था कि कहीं नहीं जाता ये, आप इसको बस तसल्ली से स्लो आंच पे पकाइए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स कितना सॉफ्ट बना है, देख रहे हैं। और खाने में भी बहुत टेस्टी है। अगर आप नहीं भी कुछ लेते हैं तो खाली भी खा सकते हैं, क्योंकि खाली में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ रहा है। और ऑरिगेनो का और काली मिर्च का, सब्जियों का जो मैंने डाला है। बाकी आप कोई भी सब्ज़ी इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैंने गाजर ही किया है। अब मैं प्लेटिंग कर रही हूँ धीरे धीरे। ये देखिए फ्रेंड्स, देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में। बिल्कुल नए तरीके का नाश्ता है चाइनीज़ स्टाइल में। मेरी आवाज़ ख़राब है फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा हमने सारा सजा लिया है। अब मैं इसको, इसके चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं क्या करेंगे। ये मैंने जो सॉस बनाया था वो मैंने कटोरी में डाल दिया। अब जो सॉस है ना वो मैं थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर डालूँगी ताकि ये और भी टेस्टी लगे। अगर आप ऐसे ही उठा के मुँह में डाल सकते हैं। ये थोड़ा थोड़ा मैं सारे में सॉस लगा दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सॉस भी इतना अच्छा बना है, इतना चटपटा बना है ये सॉस। टैंगी, थोड़ा तीखा, थोड़ा मीठा, बहुत अच्छा बना है सॉस। और ये पोहा का नाश्ता तो हमारा डम्पलिंग टाइप का नाश्ता, जो डम्पलिंग है, poha dumpling बहुत टेस्टी बना है। ये थोड़ा सा मैं उसके ऊपर स्प्रिंग अनियन और वो गार्निश कर दी हूँ। अभी थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन जो है वो मैंने इसके ऊपर भी डाल देना है ताकि देखने में अच्छा लगे, टेम्पटिंग सा लगे। ये देखिए फ्रेंड्स कितना टेम्पटिंग लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में।
मैं सच बता रही हूँ फ्रेंड्स, ज़रूर से ये रेसिपी बनाना और सॉस यही वाला बनाना, आपको मज़ा आ जाएगा खाने में। समथिंग डिफरेंट हो जाएगा, बिल्कुल टोटली टेस्ट में डिफरेंट है। सांभर के साथ और सब्जियों के साथ तो हमेशा खाएँ, कभी ऐसे नहीं आपने ट्राई किया होगा। ज़रूर से ट्राई कीजिए। ये देखिए कितना अच्छा बन गया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। Till then bye, take care. ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है देखने में। इसकी लुक देखिए कितनी अच्छी आई है इसकी। एकदम से लुक जो है, मतलब किसी को आप सर्व करेंगे तो वो एक बार गौर से देखेंगे कि क्या बन के आया है इतना टेस्टी सा। ये देखिए फ्रेंड्स सॉस के साथ मज़ा आ जाएगा। ये अब टमाटर सॉस नहीं है, ये अलग सा चाइनीज़ सॉस है, बहुत टेस्टी बना है। ये देखिए फ्रेंड्स एकदम लाजवाब नाश्ता है, लाजवाब नाश्ता। सुबह खाइए, टी टाइम में सर्व कीजिए और बच्चों को लंच बॉक्स में दीजिए, मज़ा आ जाएगा। रिपीट करने के लिए बोलेंगे कि ज़रूर से बनाइए। मिलते हैं, बाय।